Colors TV के पॉपुलर सीरियल Spy Bahu में हमने अब तक देखा कि योहान और Sejal परेशान होते हैं, दोनों ही दोनों को ही प्यार का एहसास होता है, लेकिन इस बात से अनजान होते हैं कि उन्हें प्यार हो चुका है। वहीं हम देखते हैं कि इंटेलिजेंट एजेंसी के लोग आते हैं और कहते हैं कि इस वक्त मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, वहाँ पर नंदा इंडस्ट्री पर रेड पड़ रही है। वहीं ऑफिसर कहते हैं कि योहान नंदा और अरुण नंदा को अरेस्ट किया जाता है क्योंकि नंदा इंडस्ट्री से ही गन सप्लाई हुई है मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट में। आगे Sejal पेपर्स चेक करती है और कहती है आपके पास सर्च वारंट है ना कि अरेस्ट वारंट है, इसीलिए आप अरेस्ट नहीं कर सकते हैं। और ये देखकर ऑफिसर हैरान होते हैं। आगे हम देखते हैं कि ऑफिसर कहते हैं कि 12 घंटे में अरेस्ट वारंट भी आ जाएगा और तब तक नंदा इंडस्ट्री बंद रहेगी। और Sejal कहती है ठीक है, इतना वक्त हमारे लिए काफ़ी है और हम साबित करके रहेंगे कि हम बेगुनाह हैं। वहीं आगे Sejal को शालिनी कहती है तुम्हें इतनी सारी बातें कैसे पता हैं और क्या तुम कोई खुफिया पुलिस ऑफिसर तो नहीं हो। और योहान कहता है कि हमें Sejal को thank you कहना चाहिए। वहीं आगे हम देखते हैं कि Sejal और योहान को पता चल जाता है कि मिस्टर शाह है जो टेररिस्ट को गन सप्लाई कर रहे हैं। वहीं Sejal को गन के नाम भी याद होते हैं और योहान पूछता है तो Sejal बहाना बना देती है। आगे हम देखते हैं कि मिस्टर शाह और अभिषेक मिले होते हैं। वहीं योहान कहता है आज तो इनको 100 करोड़ की डिलीवरी भी हो रही है, इनकी डिलीवरी रोकनी होगी। और Sejal और योहान निकल जाते हैं इस डिलीवरी को रोकने के लिए। वहीं हम देखते हैं कि अभिषेक कहता है मिस्टर शाह से कि जैसे ये कंसाइनमेंट आ जाएगा वैसे ही हम अपना अगला अटैक प्लान करेंगे। अब हमें देखना ये होगा कि Sejal क्या योहान को बेगुनाह साबित कर पाएगी, क्या इस कंसाइनमेंट को रोक पाएगी। जानने के लिए देखना ना भूले Spy Bahu. टेलीविजन की Latest अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।